जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के अनुसार कोई व्यक्ति लोकसभा, राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए अयोग्य होगा। ये जो बातें मैंने बताई ये तो संविधान की थी। अब जो बातें मैं इक्यावन के अनुसार बता रहा हूं ये संसद ने कानून बनाकर, नियम बनाकर, अतिरिक्त नियम बनाए हैं जिससे अयोग्य घोषित किया जाएगा। यदि वह किसी चुनाव में भ्रष्टाचार का दोषी पाया जाता है, किसी अपराध में उसे दोषी पाए जाने पर कम से कम दो साल की सजा मिली हो, भ्रष्टाचार का दोषी पाया जाता है, अपराध में उसे दो साल की, न्यूनतम दो साल या उससे ज्यादा की सजा हुई हो, चुनाव के खर्चे निर्वाचन आयोग के समक्ष सही ढंग से प्रस्तुत करने में असफल होने पर निर्वाचन आयोग उसकी सदस्यता रद्द कर सकता है। सरकारी कॉन्ट्रैक्ट में भाग लेने वाला वो व्यक्ति रहा हो जिसको कोई सरकारी कॉन्ट्रैक्ट दिया गया हो, भ्रष्टाचार या सरकार के प्रति धोखाधड़ी करने के आधार पर सरकारी सेवा से बर्खास्त किया गया हो, भ्रष्टाचार या सरकार के प्रति धोखाधड़ी करने के आधार पर कोई गवर्नमेंट जॉब से उसे हटाया गया हो। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा आठ दोषी राजनेताओं को चुनाव लड़ने से रोकती है, लेकिन ऐसे नेता जिन पर केवल मुकदमा चल रहा है, जो केवल मुकदमा चल रहा है उन पर केस है, वे चुनाव लड़ने के लिए स्वतंत्र हैं। वे तब तक धारा आठ के अनुसार चुनाव लड़ने से रोके नहीं जाएंगे जब तक कि उन पर कोई भी दोष सिद्ध ना हो जाए। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उन पर लगा आरोप कितना गंभीर है। जैसे कि लोकसभा में मैंने आपको एक बार करंट अफेयर में बताया था कि लोकसभा में कितने सारे सांसद ऐसे हैं, कितने सारे एमपी ऐसे हैं जिन पर हत्या के केस हैं, जिन पर बलात्कार के आरोप है, तो चुनाव लड़ सकते हैं जब तक कि अपराध सिद्ध ना हो। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि उन पर लगा आरोप कितना गंभीर है। यदि कोई सांसद अथवा विधायक हत्या, बलात्कार, अस्पृश्यता, अनटचेबिलिटी, विदेशी मुद्रा विनिमय, मनी लॉन्ड्रिंग, अधिनियम के उल्लंघन, धर्म, भाषा या क्षेत्र के आधार पर शत्रुता पैदा करना, भारतीय संविधान का अपमान करना, प्रतिबंधित वस्तुओं का आयात निर्यात करना, आतंकवादी गतिविधियों में शामिल होना जैसे अपराधों में लिप्त होता है तो उसे छह वर्ष की अवधि के लिए अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। मतलब उसे ये प्रूफ हो जाए, ये साबित हो जाए कि वो इस प्रकार के किसी भी प्रकार के अपराध में डायरेक्टली इनडायरेक्टली शामिल था, डायरेक्टली इनडायरेक्टली इस प्रकार की घटना में वो शामिल था, तो उसे छह वर्ष की अवधि के लिए अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। उपर्युक्त अपराधों के अलावा किसी भी अन्य अपराध के लिए दोषी ठहराए जाने वाले किसी भी विधायिका सदस्य को यदि दो वर्ष से अधिक के कारावास की सजा सुनाई जाती है तो उसे दोषी ठहराए जाने की तिथि से अयोग्य माना जाएगा। जैसे कि लालू प्रसाद यादव, दो साल से अधिक की सजा मिल गई, फिर भले ही आप बेल पर चले जाइए, फिर आप भले ही हाई कोर्ट में अपील कर दीजिए, अगर एक कोर्ट ने आपको सजा सुना दी है तो जिस तारीख से सजा सुना दी गई वहां से अब आप अयोग्य घोषित कर दिए जाएंगे। इस अधिनियम के फायदे नुकसान सब बताएंगे। जेल में बंद कोई भी व्यक्ति निर्वाचन में मत नहीं डालेगा। जो जेल में बंद लोग होते हैं वो वोटिंग नहीं कर सकते हैं, चाहे वो कारावास की सजा के अधीन हो या देश निकाला हो या पुलिस की कानूनी हिरासत में ही क्यों ना हो। कोई व्यक्ति किसी अपराध का दोषी है या उसे दो वर्ष या इससे अधिक की सजा दी गई है तो चुनाव लड़ने के लिए अपात्र होगा। यद्यपि कोई व्यक्ति दोष सिद्ध होने के पश्चात जमानत पर है तथा उसकी अपील निपटान के लिए लंबित है तो उसे भारत निर्वाचन आयोग द्वारा जारी किए गए दिशा निर्देश के अनुसार चुनाव लड़ने से अपात्र किया जाता है। मतलब एक बार सजा मिल गई, फिर भले ही बेल मिल गई हो, फिर अगला वो हाई कोर्ट में अभी केस लड़ रहा हो, सुप्रीम कोर्ट में केस लड़ रहा हो, तब तक भारत निर्वाचन आयोग उसको अयोग्य और अपात्र मानता है। यह भी प्रावधान है कि यदि दोषी सदस्य निचली अदालत के इस आदेश के खिलाफ तीन महीने के भीतर उच्च न्यायालय में अपील दायर कर देता है तो वो अपनी सीट पर बना रह सकता है। यदि वो चुना हुआ है और वो केस दायर कर दे रहा है तो अभी अपनी सीट पर बना रह सकता है। किंतु 2003 में, 2013 में लिली थॉमस बनाम यूनियन ऑफ इंडिया के मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा नहीं चलेगा ये भी व्यक्ति। उन्नीस सौ इक्यावन के प्रतिनिधि अधिनियम में पहले ये प्रावधान था कि यदि कोई संसद सदस्य विधायिका का सदस्य हो और उसे सजा दे दी गई और उसने तीन महीने के भीतर हाईकोर्ट में अपील की तो अभी वो अपने पद पर बना रह सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जब वह चुनाव ही नहीं लड़ सकता है तो अपने पद पर भी नहीं रह सकता है। 2013 का एक मामला है सुप्रीम कोर्ट का, लिली थॉमस बनाम यूनियन ऑफ इंडिया।